नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बीजेपी की सरकार बनी तो सीजीएल परीक्षा की सीबीआई जांच और साल भर में दो लाख नौकरी हिमंता। Jharkhand भाजपा के सह चुनाव प्रभारी सह असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि Jharkhand में सरकार नहीं बल्कि एक दूजे फिल्म की शूटिंग चल रही है। कभी हेमंत कल्पना को देखते हैं तो कभी कल्पना हेमंत को। कल्पना कहती है जो काम हो रहा है वह हेमंत कर रहे हैं, वहीं हेमंत कहते हैं कल्पना के कहने पर ही काम हो रहा है। यह परिवारवाद का प्रत्यक्ष उदाहरण है। इस सरकार को हटाकर एनडीए की सरकार बनाएंगे। सरकार बनते ही पहली कैबिनेट बैठक में सीजीएल परीक्षा की सीबीआई जांच और एक साल में दो लाख लोगों को नौकरी की अनुशंसा करेंगे। वे गुरुवार को साकची बोधि मैदान में आयोजित एनडीए की नामांकन सभा को संबोधित कर रहे थे। बता दें, असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि Jharkhand को घुसपैठियों से बचाना है। असम की हालात भी इसी तरह के थे। 20 प्रतिशत मुसलमानों की संख्या बढ़ते बढ़ते घुसपैठियों की संख्या 45 प्रतिशत हो गई। बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण Jharkhand की जनसंख्या बदल रही है। वहीं हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि राज्य में एनडीए की सरकार बनते ही बालू फ्री हो जाएगी। सरकार सबसे पहले डेढ़ लाख युवाओं को नौकरी देने का काम करेगी। उन्होंने साल में दो त्यौहार पर दो गैस सिलेंडर फ्री देने का वादा किया है। उन्होंने कहा है कि गोगो दीदी योजना से Jharkhand की लड़कियों व महिलाओं को प्रति माह इक्कीस सौ रुपये भी मिलेंगे। Jairam mahto ने कहा, बाहरियों के हाथों में बेची जा रही Jharkhand की नौकरी। राज्य में शिक्षा स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त है। Jharkhand की नौकरी बाहरियों के हाथों में बेची जा रही है और यहाँ के युवा रोजगार की तलाश में पलायन कर रहे हैं। उक्त बातें Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा से डुमरी विधानसभा के प्रत्याशी Jairam mahto ने गुरुवार को डुमरी केवी स्कूल के मैदान में नामांकन सभा को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने कहा है कि राज्य में शिक्षा स्वास्थ्य पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है। यहाँ के युवा वर्ग रोजगार की तलाश में पलायन करने को विवश हैं। Jharkhand सरकार पाँच साल नौकरी बेचने का काम किया है। सरकार ने देखा इन पाँच सालों में हमने कोई काम नहीं किया तो चुनाव से ठीक दो माह पूर्व maya saman योजना लेकर Jharkhand के लोगों को ठगने का काम करने में जुट गई। लेकिन ये सरकार जो पैसा हमें दे रही है वे हमारे ही टैक्स का है। आज आंगनवाड़ी के रसोईया सेविका को एक साल से पैसा नहीं मिला है। उन्होंने कहा है कि जिस दिन Jharkhand में बढ़िया नियत रखने वाला नेता आएगा उस दिन Jharkhand की तस्वीर बदल जाएंगे। टाटा स्टील का हाफ मैराथन 24 नवंबर को 10 लाख तक का इनाम। टाटा स्टील की ओर से जमशेदपुर में 24 नवंबर को हाफ मैराथन दौड़ का आयोजन करेगा। कंपनी के अधिकारियों ने इसकी घोषणा गुरुवार को ही नौवें संस्करण के मैराथन का theme run for fitness run for fun है।
इस साल दौड़ की श्रेणियों में कुछ खास विकल्प शामिल किए गए हैं। आनंद रन दो किलोमीटर की परिवार मैत्री व गैर प्रतिस्पर्धी दौड़ में हर आयु वर्ग के प्रतिभागी शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा पाँच किलोमीटर व दस किलोमीटर की मैराथन दौड़ रखी गई है। प्रतिभागियों के लिए कुल करीब दस लाख रुपए की पुरस्कार राशि रखी गई है। हाफ मैराथन के विजेता को एक लाख रुपए का इनाम मिलेगा। बता दें, टाटा स्टील के अधिकारियों ने गुरुवार को हाफ मैराथन का ब्रोशियर लॉन्च किया है। Jharkhand में दाना तूफान को लेकर 25 को तीन जिलों का स्कूल बंद। दाना तूफान को देखते हुए स्कूली शिक्षा विभाग ने तीन जिलों पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां के सभी स्कूलों को 25 अक्टूबर को बंद करने का आदेश जारी कर दिया है। जारी आदेश में कहा गया है कि भारत मौसम विज्ञान विभाग मौसम केंद्र रांची Jharkhand में चक्रवाती तूफान दाना के प्रभाव के रूप में भारी वर्षा एवं तेज हवा की चेतावनी दी गई है। इस पर उपायुक्त पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा से प्राप्त अनुरोध के आलोक में पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम एवं सरायकेला खरसावां जिले में संचालित सभी कोटि के सरकारी, गैर सरकारी सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त एवं सभी निजी विद्यालयों में केजी से वर्ग 12 तक की कक्षाओं को 25 अक्टूबर को बंद रखने का फैसला लिया गया है। सीएम हेमंत ने बरहेट से किया नामांकन। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को झामो प्रत्याशी के रूप में बरहेट सुरक्षित विधानसभा सीट से अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। उन्होंने निर्वाची पदाधिकारी सह अपर समाहर्ता गौतम भगत के समक्ष अपना नामांकन पत्र जमा किया है। नामांकन पत्र दाखिल करने के बाद मीडिया से बात करते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि पूरे राज्य में चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। राज्य में दो चरणों में चुनाव हो रहा है। इसी प्रक्रिया के तहत उन्होंने भी अपना नामांकन दाखिल किया है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि इलाके में बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा भाजपा के मन की उपज है, यह सिर्फ उनका एक चुनावी एजेंडा है और कुछ नहीं। उन्होंने भाजपा पर तंज कसते हुए कहा है कि चुनाव के समय में भाजपा के कथाकथित प्रदेश और राष्ट्रीय स्तर के बड़े बड़े नेता यहाँ पहुंचेंगे और जनता से तरह तरह के वादे भी करेंगे, लेकिन चुनाव होने के बाद सभी वापस लौट जाएंगे और जनता की सेवा के लिए वे लोग ही यहाँ रहेंगे। ऐसे में जनता को यह पहचान करनी होगी कि उनका असली सेवक कौन है। झामुमो प्रत्याशी कल्पना सोरेन ने गांडे से किया नामांकन। मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन ने गुरुवार को गांडे विधानसभा क्षेत्र के झामुमो प्रत्याशी के तौर पर अपना नामांकन दाखिल किया है। जिला समाहरणालय में उन्होंने निर्वाची पदाधिकारी सह डीएसओ गुलाम समदानी के पास अपने नामांकन पत्र जमा किए हैं। बता दें कि कल्पना सोरेन का गांडे सीट से सीधा मुकाबला भाजपा की मुनिया देवी से होगा, जो वर्तमान में गिरिडीह जिला परिषद के अध्यक्ष भी हैं। नामांकन के वक्त उनके साथ राज्यसभा सांसद डॉक्टर सरफराज अहमद भी मौजूद थे। नामांकन के बाद कल्पना सोरेन ने कहा कि गांडे विधानसभा की जनता की सेवा करने के लिए मैं चुनाव लड़ रही हूँ। मुझे यहाँ की जनता का स्नेह, आदरणीय बाबा दिसोम गुरु जी और माँ का आशीर्वाद एवं Hemant Soren का साथ मिला है, इससे मेरा काफ़ी हौसला बढ़ा है।
बोकारो स्थित एसके स्टील प्लांट में बॉयलर फटने से चार मजदूर झुलसे। बोकारो के बालीडीह थाना क्षेत्र के बियाडा फ़ेज़ तीन स्थित बाली एसके स्टील प्लांट में बुधवार देर रात बॉयलर फटने से चार मजदूर गंभीर रूप से झुलस गए हैं। घटना के बाद घायल मजदूरों को तत्काल इलाज के लिए बोकारो जनरल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं घटना के बाद कंपनी के मालिक और अधिकारी तुरंत अस्पताल पहुँचे हैं और मजदूरों का हाल जाना है। बताया जा रहा है कि बालीडीह थाना क्षेत्र के बाली एसके स्टील प्लांट में बुधवार देर रात काम के दौरान अचानक बॉयलर फट गया है। घटना में काम करने के दौरान वहाँ मौजूद चार श्रमिक गंभीर रूप से झुलस गए। इसके बाद लोगों ने सभी घायल मजदूर को बीजीएच पहुँचाया है, जहाँ सभी का इलाज जारी है। गैंगस्टर अमन साहू नहीं लड़ सकेंगे चुनाव। कुख्यात अपराधी अमन साहू बड़कागांव विधानसभा से चुनाव नहीं लड़ पाएगा। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एसके द्विवेदी की पीठ ने गुरुवार को चुनाव लड़ने के लिए सजा पर रोक लगाने की मांग वाली उनकी याचिका खारिज कर दी है। पीठ ने कहा है कि अमन साहू के खिलाफ 120 से अधिक गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। पीठ ने अमन साहू के अधिवक्ता के उस दलील को भी नहीं माना जिसमें ममता देवी के मामले में दिए गए आदेश को आधार बनाया गया था। पीठ ने कहा है कि ममता देवी का मामला इससे बहुत भिन्न है। ममता देवी पर मात्र दो ही मामले थे, जबकि प्रार्थी पर 120 संगीन मामले हैं। ऐसे में अपराधी अमन साहू की सजा पर रोक नहीं लगाई जा सकती। प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता हेमंत कुमार सिकरवार की ओर से पक्ष रखा गया है। जमशेदपुर में बैलगाड़ी से नामांकन करने पहुँचा उम्मीदवार। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के नामांकन में तेजी आ गई है। सत्ताधारी और विपक्षी गठबंधन के दिग्गज नेता नामांकन कर रहे हैं। इसी बीच Jharkhand की एक विधानसभा क्षेत्र में गजब का नजारा देखने को मिला है। इस हाईटेक जमाने में एक उम्मीदवार बैलगाड़ी पर सवार होकर पर्चा दाखिल करने पहुँचा। इस शख्स ने बैलगाड़ी पर खड़े होकर मीडिया को संबोधित किया और कहा है कि विधायक बनकर वह क्षेत्र की समस्याओं को दूर करेंगे। अगर वह क्षेत्र की समस्याओं का समाधान नहीं कर पाया तो दोबारा जनता के बीच वोट मांगने तक नहीं आएँगे। इस उम्मीदवार का नाम जितेंद्र सिंह है। बता दें, जितेंद्र सिंह ने जमशेदपुर पश्चिमी विधानसभा सीट से पर्चा भरा है। इस सीट पर कांग्रेस पार्टी ने Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को मैदान में उतारा है। Jharkhand के एक और पूर्व मंत्री सरजू राय इसी विधानसभा सीट से इस बार चुनाव लड़ रहे हैं। चंपई सोरेन का आरोप, मेरे कार्यकाल की उपलब्धि बता रही सरकार। झामुमो से बीजेपी में आए पूर्व सीएम चंपई सोरेन का सुर पूरी तरह बदल गया है। उन्होंने मुख्यमंत्री Hemant Soren पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि मौजूदा सरकार ने जनता के लिए कुछ नहीं किया है। वह मेरे पाँच महीने के कार्यकाल की उपलब्धियाँ बताकर आज जनता से वोट मांगने जा रहे हैं। जनता सब जानती है, अब की बार परिवर्तन होकर रहेगा। बता दें कि उन्होंने ये बातें ऐसे वक्त में कही है जब Jharkhand की राजनीति गर्म है, लेकिन अभी उन्होंने विधानसभा के विशेष सत्र में खुद को Hemant Soren पार्ट टू बताया था। दरअसल चंपई सोरेन ने बुधवार को भाजपा का सिंबल लेकर पहली बार सरायकेला जिला मुख्यालय पहुँचे थे। इसी दौरान पार्टी कार्यालय ने उनका स्वागत किया। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक भी की है।
Hemant Soren के पास नगद में मात्र पैंतालीस हजार रुपये और दो हीरे के हार। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने दो करोड़ तिरासी लाख बहत्तर हजार तीन सौ सड़सठ रुपये की चल अचल संपत्ति के मालिक हैं। उनके पास दो डायमंड नेकलेस, एक इटालियन चेन और एक राइफल है। Hemant Soren ने निर्वाचन आयोग को एक शपथ पत्र देकर यह जानकारी दी है। बता दें, झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 के लिए बरहेट विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल करने वाले Hemant Soren ने यह भी बताया है कि वर्ष 2006 से 2008 के बीच उन्होंने बीस लाख चौंसठ हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये में तेईस प्रॉपर्टी खरीदी थी, जिसका आज बाजार मूल्य एक करोड़ बानवे लाख सतहत्तर हज़ार छः सौ संतानवे रुपये है। ये सभी प्रॉपर्टी धनबाद जिले के गोविंदपुर, बोकारो जिले के जरीडीह और राजधानी रांची के अनगढ़ा में है। वहीं भारतीय स्टेट बैंक रांची में उनका एक अकाउंट है, जिसमें कुल बहत्तर लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ छियानवे रुपये जमा है। वहीं दूसरे अकाउंट में एक लाख चौरानवे हज़ार छः सौ अस्सी रुपये है। वहीं Hemant Soren के पास नगद में मात्र पैंतालीस हज़ार रुपये हैं। उनके पास एक राइफल भी है, जिसका मूल्य पचपन हज़ार रुपये बताया जा रहा है। पलामू में पुलिस नक्सली मुठभेड़, रोजमर्रा के सामान जब्त। झारखंड के पलामू जिले में पुलिस नक्सली मुठभेड़ हुई है। इसमें दोनों तरफ से कई राउंड फायरिंग हुई है। पहाड़ी इलाके का फायदा उठाते हुए नक्सली भागने में सफल रहे हैं। इस दौरान पुलिस ने नक्सलियों द्वारा उपयोग में लाए जा रहे सामान को जब्त किया है। मुठभेड़ के बाद पुलिस इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रही है। बता दें, पलामू जिले के छतरपुर, नवा बाजार और पाटन थाना क्षेत्र के बॉर्डर इलाका तुरीदाग के पहाड़ी इलाके में पुलिस और टीएसपीसी नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। पुलिस और टीएसपीसी नक्सलियों के बीच कई राउंड फायरिंग हुई, हालाँकि किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। इस दौरान पुलिस ने नक्सलियों के रोजमर्रा के सामान भी बरामद किए हैं। दाहू यादव के घर ईडी की दबिश, नहीं मिला दाहू यादव। झारखंड के संताल परगना क्षेत्र में एक हजार करोड़ के अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में कई महीने से फरार चल रहे राजेश यादव उर्फ दाहू यादव के घर गुरुवार सुबह करीब आठ बजे ईडी की टीम दबिश दी है। चार सदस्यीय ईडी की टीम करीब आधा दर्जन अर्धसैनिक बल के साथ दो इनोवा कार से सवार होकर शोभनपुर भट्टा दाहू यादव के आवासीय गांव पहुंची। ईडी की टीम ने आवास के इलाके में दाहू यादव के बारे में पूछताछ की है। बताया जा रहा है कि इस दौरान दाहू यादव के पुत्र राहुल यादव ने ईडी को बातचीत कर बताया है कि अभी हाल ही में मैं और मेरे चाचा जेल से छूटकर आए हैं। इसके पूर्व भी ईडी ने कार्रवाई की थी और घर कुर्की जब्ती किया गया। राहुल यादव ने कहा है कि मेरे पिता दाहू यादव यहाँ नहीं रहते हैं। चुनावी घोषणा से भी गायब होती जा रही कन्हर सिंचाई परियोजना। गढ़वा जिले की अति महत्वाकांक्षी कन्हर जलाशय सिंचाई परियोजना न सिर्फ सरकारी फाइलों में गुम होती नजर आ रही है, बल्कि यह अब सभी राजनीतिक दलों के चुनावी घोषणा पत्र से भी गायब होती जा रही है। पिछले करीब चार दशक तक यह हर लोकसभा और विधानसभा चुनाव में गढ़वा जिले का महत्वपूर्ण चुनावी मुद्दा रहता था। सभी राजनीतिक दल अपने घोषणा पत्र में कन्हर सिंचाई परियोजना को चालू करने का वादा करते थे। इस मुद्दे को लेकर संघर्ष करने वाले कई लोगों को जनता ने अपना प्रतिनिधि भी बनाया, लेकिन बीते दो से तीन विधानसभा और लोकसभा चुनाव से यह मुद्दा गायब हो चुका है। बता दें, कन्हर सिंचाई परियोजना को लेकर जीवन भर लड़ाई लड़ने वाले पूर्व विधायक हेमेंद्र प्रताप देहाती और पूर्व सांसद जोरवार राम का निधन हो चुका है। कन्हर परियोजना के मामले को अपने मंत्रित्व काल में काफ़ी आगे तक पहुँचाने का प्रयास करने वाले पूर्व मंत्री रामचंद्र केसर भी अब इस मुद्दे पर पूरी तरह से शांत हो चुके हैं। Jairam mahto ने सीएम हेमंत के खिलाफ उतारा थॉमस सोरेन को। जेएलकेएम ने Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर अपने उम्मीदवार की सूची जारी कर दी है। इसमें सात उम्मीदवारों के नाम है। गुरुवार को पार्टी ने यह लिस्ट जारी कर दी है। बता दें, इसमें केंद्रीय अध्यक्ष Jairam mahto ने बरहेट सीट से cm Hemant Soren के खिलाफ थॉमस सोरेन को उतारा है, जबकि रांची विधानसभा सीट से पार्टी ने प्रेम नायक को भाजपा के दिग्गज नेता सीपी सिंह और झामुमो की महुआ मांझी के खिलाफ मैदान में उतारा है। शहरी क्षेत्रों में वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने के लिए स्कूली बच्चों से पत्र लेखन। राज्य के शहरी क्षेत्र के स्कूलों के बच्चे अपने माता पिता को वोट डालने के लिए पत्र लिखेंगे। शहरी क्षेत्र में मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए अभियान चलाया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना निदेशक शशि रंजन ने इस संबंध में सभी डीईओ और डीएससी को पत्र लिखा है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि राज्य में तेरह और बीस नवंबर को विधानसभा चुनाव होना है। चुनाव के दौरान सभी मतदाता अवश्य रूप से मतदान करें, इसके लिए लोगों को जागरूक करने की आवश्यकता है। मतदाताओं को जागरूक करने के लिए सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा एवं निर्वाचक सहभागिता कार्यक्रम के तहत मतदान के लिए शहरी क्षेत्र के स्कूलों के बच्चे अपने माता पिता को पत्र लिखेंगे। रिम्स से एक बार फिर नवजात की चोरी। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल में आए दिन बच्चा चोरी होने की घटनाएँ सामने आती रहती है। इसके बावजूद रिम्स की सुरक्षा व्यवस्था दुरुस्त करने की कोशिश होती नजर नहीं आती। एक बार फिर यहाँ बच्चा चोरी की घटना हुई है। इस बार वार्ड के अंदर से छह दिन का बच्चा चोरी हो गया है। बता दें, रामगढ़ निवासी रमेश बेदिया ने बरियातू थाना में केस किया है। रमेश ने पुलिस को बताया कि वह सोमवार को अपनी पत्नी और छह दिन के बेटे को लेकर रिम्स पहुँचा था। पत्नी का रिम्स में इलाज कराना था। वह पर्चा कटाने के लिए लाइन में लगा तो एक युवती वहाँ आई और उसकी पत्नी से बातचीत करने लगी। पर्चा कटाने में मदद करने के बाद साथ में नाश्ता भी किया। घुल मिल जाने पर उसने बच्चे को गोद में लेकर मेन गेट तक पहुँचा। इसके बाद से वे पत्नी के साथ एचआईवी वार्ड में चले गए। वहीं रमेश के पीछे पीछे युवती एचआईवी वार्ड में पहुँची और उसकी पत्नी के पास खड़े हो गई। नर्स ने रमेश की पत्नी को सुई देने के लिए अपने पास बुलाया तो युवती ने बच्चे को अपने गोद में ले लिया। बता दें, नर्स जब इंजेक्शन लगा रही थी तो युवती बच्चा लेकर वार्ड से बाहर आ गई। इसके बाद उन्होंने उस युवती को काफ़ी खोजबीन किया, लेकिन वह नहीं मिली। देवघर से भाजपा प्रत्याशी नारायण दास 28 को करेंगे नामांकन। Jharkhand में देवघर विधानसभा क्षेत्र में चुनाव 20 नवंबर को होना है। 22 अक्टूबर से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। देवघर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी नारायण दास ने गुरुवार को अपना नामांकन पत्र खरीदा है। वे चार सेट में नामांकन दाखिल करेंगे। बता दें, 28 अक्टूबर को देवघर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी के रूप में नारायण दास नामांकन दाखिल करेंगे। सदर अनुमंडल कार्यालय में अपने कार्यकर्ताओं के साथ वे नामांकन करने पहुंचेंगे।
चिराग पासवान ने कहा, यहाँ के सीएम को जेल जाना पड़ता है। विधानसभा चुनाव के लिए चतरा की सिमरिया विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी उज्जवल दास और चतरा सीट से लोजपा प्रत्याशी जनार्दन पासवान ने गुरुवार को अपना पत्र दाखिल किया है। उज्जवल दास ने सिमरिया अनुमंडल कार्यालय और जनार्दन पासवान ने चतरा अनुमंडल पदाधिकारी के समक्ष नामांकन पत्र भरा है। नामांकन के बाद गाने बाजे के साथ लोजपा रामविलास पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान थाना मैदान में आयोजित सभा में पहुंचे। जनसभा को संबोधित करते हुए चिराग पासवान ने Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren पर तीखा हमला बोला। उन्होंने कहा है कि बड़े अफसोस के साथ यह कहना पड़ रहा है कि यहाँ के मुख्यमंत्री को भ्रष्टाचार के आरोप में जेल जाना पड़ता है। इसके कारण हम लोगों को शर्मसार होना पड़ा। वहीं दूसरी ओर हमारे गठबंधन के नेता सह प्रधानमंत्री के कार्यों ने दुनिया में विकास की गाथा लिखते हुए भारत का नाम शिखर पर लिखवाने का काम किया है। कांग्रेस प्रत्याशी दीपिका पांडे ने महगामा से दाखिल किया नामांकन। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए राज्य के मंत्री सह कांग्रेस प्रत्याशी दीपिका पांडे सिंह ने गुरुवार को महगामा विधानसभा क्षेत्र से नामांकन किया है। इस मौके पर उनके साथ महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष अलका लांबा भी उपस्थित रही। गोड्डा जिले के महगामा विधानसभा क्षेत्र से मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इसके पूर्व वह विभिन्न मंदिरों में जाकर पूजा अर्चना की है। इसके बाद उन्होंने महगामा अनुमंडल कार्यालय में अपना नामांकन दाखिल किया। दीपिका पांडे सिंह को इंडिया गठबंधन के घटक दल में कांग्रेस का टिकट मिला है। नामांकन से पूर्व दीपिका पांडे सिंह ने महगामा राजेंद्र स्टेडियम में जनसभा को संबोधित किया। इसके बाद अनुमंडल कार्यालय पहुंची और अपना नामांकन दाखिल किया है। लातेहार सीट से भाजपा प्रत्याशी प्रकाश राम ने भरा नामांकन। भाजपा प्रत्याशी प्रकाश राम ने गुरुवार को लातेहार विधानसभा क्षेत्र से नामांकन पत्र भरा है। उन्होंने अनुमंडल कार्यालय पहुंचकर प्रस्तावक के साथ निर्वाची पदाधिकारी अजय कुमार रजक के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। इस दौरान बतौर प्रस्तावक स्थानीय भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित रहे। नामांकन दाखिल करने के साथ ही उनके समर्थकों द्वारा बधाई देने का तांता लग रहा। नामांकन के बाद भाजपा प्रत्याशी प्रकाश राम ने बड़े अंतर से जीत दर्ज हासिल करने की बात कही है। उन्होंने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि वर्तमान सरकार युवाओं को छलने का काम किया। उन्होंने कहा कि लातेहार जिला में रोजगार के काफ़ी अवसर हैं, किंतु वर्तमान सरकार की उदासीनता का परिणाम रहा है कि पढ़े लिखे युवा आज भी रोजगार और नौकरी को लेकर बाट जो रहे हैं। बाबा मंदिर में 30 को यमदीप, दीपावली 31 अक्टूबर को। बाबा नगरी देवघर में बाबा बैद्यनाथ मंदिर परिसर में सभी देवताओं की पूजा करने की प्राचीन परंपरा रही है। इस वर्ष 29 अक्टूबर को कार्तिक मास द्वादशी तिथि पर धनतेरस होगा। इसके बाद मंदिर स्टेट की ओर से बुधवार 30 अक्टूबर को त्रयोदशी तिथि पर शारदा पंडा श्री श्री गुलाबनंद ओझा बाबा मंदिर में यमदीप जलाएंगे। दीपावली का पर्व गुरुवार 31 अक्टूबर को कार्तिक अमावस्या के दिन धूमधाम से मनाया जाएगा। इस पावन अवसर पर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में हजारों श्रद्धालु दीप जलाकर मंदिर को रोशन करेंगे। साथ ही मंदिर प्रशासनिक भवन में स्थित दुर्गा मंडप में मां काली की तांत्रिक विधि से विशेष पूजा अर्चना भी की जाएगी।
हेमंत सरकार ने महिलाओं को सम्मान दिया, बैद्यनाथ राम। शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम ने कहा है कि झारखंड की हेमंत सोरेन की सरकार ने प्रदेश की महिलाओं को सम्मान व युवाओं को रोजगार दिया है। सरकार ने समाज के हर तबके के लोगों के लिए काम किया है और अगली बार भी महागठबंधन की सरकार झारखंड में बनेगी। आज प्रदेश के लोगों के चेहरे में खुशी है। राम नामांकन करने के बाद पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने आगे कहा है कि पूर्व की भाजपा सरकार केवल जुमलेबाजी करती थी, धरातल पर उनका कोई काम आज तक नहीं उतरा। उन्होंने प्रदेश के युवाओं को छलने का काम किया, लेकिन हेमंत सोरेन की सरकार में आज प्रदेश में युवाओं को नौकरी दी जा रही है। उन्होंने स्वरोजगार से जोड़े जा रहे हैं। आज समाज के अंतिम व्यक्ति तक बेहतर सड़क, सिंचाई, शिक्षा व स्वास्थ्य की सुविधाएं पहुंचाई जा रही है। पाकुड़ से आलमगीर आलम की पत्नी को टिकट। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर कांग्रेस ने उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। पार्टी ने पाकुड़ से निशात आलम को टिकट दिया है। निशात आलम कांग्रेस नेता आलमगीर आलम की पत्नी है। वहीं कांग्रेस ने बरही से अरुण साहू को उम्मीदवार बनाया है। डाल्टनगंज से के एन त्रिपाठी को भी पार्टी ने टिकट दिया है। बता दें, इससे पहले मंगलवार की देर रात कांग्रेस ने अपनी पहली लिस्ट जारी की थी। पहली सूची में कांग्रेस ने 21 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया था। मौजूदा सरकार के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव को लोहरदगा सीट से एक बार फिर उम्मीदवार बनाया गया है। पलामू के पांच विस क्षेत्र में छठे दिन 40 ने किया नामांकन। पलामू जिले के कुल पांच विधानसभा क्षेत्र डाल्टनगंज, विश्रामपुर, पांकी, छतरपुर और हुसैनाबाद विधानसभा से छठे दिन गुरुवार को 40 प्रत्याशियों ने नामांकन पर्चा निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष दाखिल किया है। आठ अभ्यर्थियों ने नामांकन पर्चा की खरीदारी की। बता दें, पांकी विधानसभा से सात, छतरपुर से तीन और डाल्टनगंज से बारह, विश्रामपुर से ग्यारह और हुसैनाबाद से सात लोगों ने नामांकन पर्चा भरा है। पांकी विधानसभा क्षेत्र से पूर्व विधायक सह कांग्रेस नेता देवेंद्र कुमार सिंह उर्फ बिट्टू सिंह और आज़ाद समाज पार्टी के मुमताज खान ने भी नामांकन किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.